अब अब ये अफार कशले आपर आपकर आप उस्लाम अलेकम गायस एक शेट पर आप आप नग में आपकर ताख मुक्षाम दीद गायस अम लोग बात कर रहे थे यह जो प्हला चप्टर आपकर तो इसका जो यह आफिले टॉपिक है यह जो मैट्रिस से ओमें गिवान है तो equation given 3x-3y is equal to 6 and 5x-6y is equal to 5 तो इसको पहले जो हमने inversion method किया था अभी इसको मुझे करेंगी बाइक क्रेमर रूल तो क्रेमर रूल को किस तरह से solve करते हैं, बाइक क्रेमर रूल किस तरह से solve करते हैं अकसर इसी चप्टर में से जब भी question आता है तो long question में जब 5-6 number का जो question आता है तो इसी में से अकसर बुछता है, या inversion method पुछता है या क्रेमर रूल पुछता है तो short question में आप लोग बता दिया था किस तरह से question आते हैं तो ये जो question है, most important question है, सबसे पहले जो इसके हम लोग matrices बनाएंगे guys तो इनके जो constant को हम लोग लिखेंगे, a is equal to हमारे पास हो जाएगा 3, minus 3, 5 and minus 6, तो ये हमारे पास a बनागे guys इसके बाद, b जो हमारे बनेगा, ये बनेगा, ये जो हमारे पास constant है, equation के, equal के उस तरफ, 6 and minus 5 तो ये हमारे पास भी बनागे, और जो हमें variable जो हमारे पास है, x और y, उसको find करेंगे, वो हमारे पास guys, कुछ इस तरह से है, x is equal to x and y तो अभी मैंने a, b ले लिख के दिया, आप लोगों का b, b और x लिख कर दिया, अभी हमें चाहिए क्या x और y की value हम यहां से find करेंगे, जैसे के पीछे हम लेकि इन्वर्जन में भी किया था, तो मैंने x का भी यहां साइपर फार्मूला मेंशन किया और y का भी किया है, तो so x is equal to a1 mod divided by a mod and y is equal to a2 mod divided by a mod, तो हमें यहां इस हमारा पाँ डेटा है कि मने इसमें से तीन चीजसे find करनी है, a1 mod find करना है, a Mod find करना है और a2 mod find करना है, जैसे हमारा पां करेंगे तो easily x and y की values find कर पाएंगे, तो सबसे पहले हमारा पास, जो a है, इसका हमारा पां करेंगे, तो mod तो मैंने आप लोग पीछे सिखाया था, इसलिए आप लोग फाइंड कर पाएंगे, तो मैं यहाँ फाइंड करूंगा a mod is equal to, पहले a लिखूंगा फिर, तो a हमारे पास गायस है 3, minus 3, 5 और minus 6, यह हमारे पास a है, तो इसका जब मैं mod निकाल हूंगा, तो mod का मारे पास formula है, इनको आपस में हम लोग multiply करेंगे, तो यह हो जाएगा minus 18, ऐसे हो कहा है guys, मतलब minus 18, यह minus है और यह plus है, plus minus minus, यह minus हमारे formula वाला है, और bracket में, 5, minus 3 को जब 5 से multiply किया, तो minus 15, ठीक है, तो यह हमारे पास a mark guys हो जाएगा, minus 18, और जब minus से multiply होगा, तो plus 10 में change हो जाएगा, त plus 15, which is equal to होजाएगा, minus 3, यह minus 3 zero के इकवल नहीं है, तो मतलब जो a का मार्ड है, 0 के कवल नहीं है, तो इसका पासिबा आपस solution, इसलि यह को रूदोग fem करेंगे, अभी a का चो हमारे पास mod है, वो minus 3 नहीं है, अभी हमें a1 का मोड दूदए झारएगा, तो a1 का मोड हम किस करेंगे guys, इसको और इसके साथ लिखेंगे, ये constant और ये y के constant को लिखेंगे तो हमारे पास a1 बन जाएगा, तो ये हमारे पास आजाएगा, a1 is equal to हमारे पास आजाएगा, 5 minus 6, sorry 6 minus 5, 6 minus 5, and minus 3 and minus 6, minus 3 minus 6, तो ये बन गया, अब हमें a1 का mod चाहिए guys, तो ये हो जाएगा a1 mod is equal to, इसको इससे multiply करेंगे, तो ये हो जाएगा minus 36, minus formula वाला, minus और minus plus, 5 को जब 3 से multiply किया, तो ये हो जाएगा 15, तो ये हो जाएगा a1 mod is equal to minus 36 minus 15, जब minus 36 में जब minus 15 को प्लेस करेंगे, तो ये हो जाएगा minus 51, a1 mod is equal to हो जाएगा minus 51, अब a1 का भी mod हमारे पास आगया, a का भी mod हो गया, अब यहां हमें A2 का मौट फाइंड करना है तो A2 is equal to हमारे पास है यह constant और यह मतलब 3 5 6 minus 5 फर्क नहीं पढ़ता है इसको पहले लिको इसको बाद में लिको इसको जो नूमें अभी X के constant में लिखे और यह हमारे पास जो B वाले हैं यह लिखे अब इसको में मौट फाइंड करूंगा A2 मौट is equal to हमारे पास हो जाएगा इसको इससे मुल्टिप्राई किया इसके साथ कोई भी साइन है जो प्लस है प्लस माइनस माइनस 15 माइनस फारमूले में लगेगा 5 को 6 से मल्टिप्राई किया तो हो जाएगा 5 6 तो 30 तो A2 मौट हमारे पास गाइस हो जाएगा माइनस 15 और माइनस 30 तो यह माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो यह हो जाएगा 45 तो यह मैंनस-meinus प्लस है जो हम रिपा भड़ी वैली होती है उधी है उसी को ज़ शायन होता है हो ciri के साथ में चाहे हैंक तो यह म रिपाστ बड़ी वैलिव थर्टी है तो यह मैंनस इसका मैंनने इक साथ मेंचन करें दिया तो हमारे पास यह वी आगया गैस A का mod भी आगया हमारे पास और A1 का mod भी हमारे पास आगया अब हमने क्या करना है X और Y के value फाइंड करनी है तो X की value जो मैं फाइंड करूँगा guys वो इस तरह है कि X is equal to A हमारे पास A1 mod अब A1 कमाड हमारे पास आया minus 3 divided by A कमाड हमारे पास sorry यह A1 कमाड नहीं है A1 कमाड हमारे पास यह है minus 51 और divided by minus 3 यह हमारे पास A कमाड है A कमाड हमारे पास minus 3 आया तो यह minus तो minus से कट जाएगा अब 6 प्लस 5 प्लस 1 3 का जो हमारे पाद divisibility test जो मैंने जिकाया था I think तीसरा यह चौथा लेक्टर था मेरा तो 5 प्लस 1 6 तो यह 6 3 पे divisible है तो यह 3 पे divisible है 3 1 दा 3 3 1 दा 3 तो हमारे पास 2 बचेगा इसको जिया 3 7 दा तो X हमारे पास गाया था जाएगा 17 X हमारे पास 17 आगया अब हमें Y find करना है guys तो Y is equal to Y का जो फार्मूला है A2 मार डिवाइड़ बचेगा A2 हमारे पास आया माइनस 45 डिवाइड़ बचेगा A हमारे पास guys क्या आया माइनस 3 तो यह हमारे पास है माइनस 3 अब यह माइनस तो माइनस इकड़ गया अब 4 प्लस 5 नाइन होता है Divisibility test जब आइसको पर अप्लाई करेंगे 4 प्लस 5 नाइन होता है तो 9 is divisible on 3 तो 3 1 दा 3 3 1 दा 3 तो 1 बचेगा इसको दे दिया 15 हो गया 3 5 दा 15 तो Y हमारे पास आया जाएगा 15 अब Y हमारे पास 15 आगया X हमारे पास 17 आगया तो इसका solution set हम लोग कुछ इस तरह से लिखेंगे solution set S T is equal to हमारे पास है curly brackets small bracket और 17 and 15 तो यह हमारे पास solution solution set को गया हम लोग कुछ इस तरह से लिखते हैं यह आप लोग यह लिखना हमारे पास ज़रूरी है तो यह हमारे पास solution set आगया कोई बीक्वेस्टेन आ जाता है एक लोग का क्रेमर रूल आप लोग को इस तरह से करना है यह हम तो दोगोईस्टेन अगर तीन भी आती से i total मतलब यह एक्स-y हांधो अगर x-y z भी आतता है तो आप इसी तरह से आप लोग कंसे अप्लाई और यह एक्स वाली को इस भी वाली किसाथ रखेंगे, तो हमार पास यह एक्स बन जाएगा, अगर रहा है जी भी हुआ तो जी कभी इसी तरह से करेंगे तो हमार पास exactly answer रहा जाएगा, अगर किस्टेट मिन्टल केस्टन भी आता है, मतलब के इतने अंडे हैं, मतलब 4 इंडे sorry X के 4 ड़ेजन का इतनी प्राइस है अगर एपल के इतने मतलब जैसे के एपल के 14 केजीज के इतना प्राइस है तो इसका आपलो किस तरह प्राइन करेंगे सेम प्रोसीजिर लगाएंगे X वाले फरेजम प्रेजम प्रेजम पला तो उमीद करता हूँ कि आपको मेरा ये पूरा चप्र समय आया होगा बस हमार साथ जुड़े रहिएगा कोई भी मसला हो आप लोग हमें कमेंट में पूछे हमसे हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल लाइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी हर नही आने